दोस्तों, अगर आपने मेरा भारत में परंपरागत ऊर्जा स्रोत से संबंधित मैंने वीडियो बनाया था, आपने उसे नहीं देखा है तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा कोयला का संरक्षण, इससे भी संबंधित मैंने वीडियो बनाया था। प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम से संबंधित मैंने वीडियो बनाया था। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इससे हमेशा ही प्रश्न पूछे जाते हैं और उस वीडियो से किसी न किसी एग्ज़ाम में प्रश्न जरूर आएँगे, इसलिए उस वीडियो को भी जाकर मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देश का प्रथम जैव सीएनजी ईंधन संयंत्र ये महाराष्ट्र में, यहाँ पे पुणे है, यहीं पे स्थापित किया गया था 13 अगस्त 2016 को। हमेशा प्रश्न पूछ सकता है कि देश का प्रथम जैव सीएनजी संयंत्र किस राज्य में और कहाँ पे स्थापित किया गया था, तो महाराष्ट्र में स्थापित किया गया था और वह स्थान है पूना। और यह कब स्थापित किया गया था, तो 13 अगस्त 2016 को यह स्थापित किया गया था। यह संयंत्र कृषि अपशिष्ट से सीएनजी का निर्माण करेगा। कृषि अपशिष्ट का अर्थ होता है कि जब फसल तैयार हो जाता है और उसका जो अपशिष्ट भाग बचता है उससे यह सीएनजी तैयार किया जाएगा, जैसे पुआल हुआ। इसके अलावा इसकी स्थापना जो है प्रीमो इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड, ये पूछेगा भी कि देश का प्रथम जैव सीएनजी ईंधन संयंत्र की स्थापना किसने किया था, तो प्रीमोव इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड ने इसकी स्थापना किया था। जैव सीएनजी ईंधन संयंत्र प्रूफ ऑफ कंसेप्ट की अवधारणा पर आधारित है, जिसका अर्थ है कि इसे कहीं भी दोबारा बनाया जा सकता है। इसे कहीं भी दोबारा बनाया जा सकता है जैव सीएनजी ईंधन संयंत्र को। जैव ईंधन के उपयोग से 50% तक डीजल की आयात को कम किया जा सकता है। हम वाहन में डीजल का उपयोग करते हैं, उसके जगह पर यह जैव ईंधन का उपयोग हम कर सकते हैं। 50% तक आयात कम हो सकता है। यह ऊर्जा स्रोत कम लागत के साथ प्रदूषण मुक्त होता है, इससे प्रदूषण नहीं निकलता। जो गाड़ी चलता है, जो देखते हैं धुआं काला सा पीछे से निकलता है, सीएनजी जब हम उपयोग करते हैं तो उससे धुआं नहीं निकलता है। इसमें छियानवे प्रतिशत तक मीथेन प्राप्त किया जा सकता है।
सीएनजी की दहन क्षमता जो होती है वह उच्च होती है, इसलिए इसकी ऊष्मा दक्षता भी उच्च होती है। इसकी दहन क्षमता उच्च होगी तो ऊष्मा दक्षता भी उच्च होगी। अब हम देखते हैं कि सिलेंडर के रूप में गाड़ी में इसका उपयोग किया जाता है। जैसे पहले जब हम यहाँ पे डीजल फ्यूल होता था किसी भी ट्रक में, तो यहाँ से धुआँ निकलता था काला काला, ये प्रदूषण करता था। लेकिन अब जो है इस डीजल टंकी के जगह पे यहाँ पे एक सीएनजी का आप देखते हैं लगा रहता है सिलेंडर, यहाँ पे सीएनजी का सिलेंडर लगा रहता है। इससे जो है ये धुआँ नहीं निकलता, ये जो काला धुआँ है ट्रक से नहीं निकलता, प्रदूषण भी कम होता है, साथ ही लागत भी इस पे कम आता है। भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड ने सूडान के सबसे बड़े तापीय विद्युत संयंत्र को सफलतापूर्वक 5 फरवरी 2016 को स्थापित किया है। सूडान यह अफ्रीका में पड़ता है। अफ्रीका में आप देखेंगे ये अफ्रीकन कंट्री है, यहाँ पे सूडान पड़ता है। यहाँ पे दो भागों में बचा हुआ है, उत्तरी सूडान और दक्षिणी सूडान। यहाँ पे भारत के द्वारा जो है तापीय विद्युत संयंत्र लगाया गया है। यह 500 मेगावाट क्षमता वाले इस प्लांट का नाम कोस्ती प्लांट है। याद रखिएगा, इस प्लांट का नाम कोस्ती प्लांट है। भारत द्वारा जो तापीय विद्युत संयंत्र लगाया गया है जिसकी क्षमता है 500 मेगावाट, इसका नाम है कोस्ती प्लांट। इसे याद रखिएगा हमेशा, किसी न किसी एग्जाम में यह पूछेगा कि भारत ने तापीय विद्युत संयंत्र किस देश में लगाया है, तो अफ्रीका के सूडान देश में लगाया है। और इसकी क्षमता कितना है, तो 500 मेगावाट है। और इसका नाम जो है यहाँ पे कोस्ती प्लांट रखा गया है। किसने इसका निर्माण किया है, तो भेल ने इसका निर्माण किया है इस प्लांट का। ये अफ्रीका है, यहीं पे ये दक्षिण सूडान है, यहीं पे भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड द्वारा, भेल द्वारा तापीय विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया है जो 500 मेगावाट क्षमता का है और इसका नाम यहाँ पर कोस्ती प्लांट रखा गया है, इसलिए इसको याद रखिएगा। 2016 में स्थापित किया गया है प्रधानमंत्री मोदी सरकार में। इसलिए अगर ज्योग्राफी से प्रश्न पूछता है तो करंट में इसको पूछ सकता है कि भारत ने किस स्थान पे, किस देश में तापीय विद्युत संयंत्र को स्थापित किया है और उसका नाम क्या है।